हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 नवंबर 2020 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बात करें यूएस इलेक्शंस के बारे में, तो यूएस इलेक्शंस के बाद वोटिंग काउंटिंग चल रही है और वहाँ पर कौन जीतेगा कौन हारेगा अभी फाइनल नहीं हुआ, लेकिन जो एज है वो जो बिडेन को है। इसका हमने कल भी डिस्कस किया था कि भारत पर क्या असर होगा, ये बाद में डिसाइड होगा, क्योंकि भारत के दोनों पॉलिटिकल पार्टीज से, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो चाहे रिपब्लिकन हो, दोनों के साथ रिलेशन अच्छे रहे हैं। इससे पहले जैसे बराक ओबामा प्रेसिडेंट थे तब भी रिलेशन ठीक थे, और अब क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट हैं अभी भी रिलेशन ठीक है। तो जो बिडेन के आने से क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ये आने वाले टाइम में पता चलेगा। हालांकि हमारे जो सेंसेक्स और जो डॉलर है, डॉलर तो स्ट्रॉन्ग हुआ क्योंकि वो इलेक्शन वहाँ पर होता है। सेंसेक्स ने पॉजिटिवली रिएक्ट किया है, तो कहीं ना कहीं इंडिकेटर करता है कि शायद ये पॉजिटिवली हो सकता है भारत के लिए जो भी वहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट हो रहे हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर बात की गई है all sector looking up says PM. हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब एक ग्लोबल सीईओज थे, उनसे बातचीत कर रहे थे, तो उन्होंने दो चार चीज़ें बताई जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले उन्होंने बताया कि भारत जो है एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन पर काम कर रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। इसके अंदर हम लोग 1.5 ट्रिलियन डॉलर जो है इन्वेस्टमेंट करेंगे। किसके लिए? मिलियंस ऑफ अफोर्डेबल हाउसेज बनाने के लिए, खासकर न्यू मिडिल क्लास फैमिली के लिए, ठीक है। इसके, इसके अलावा हम लोग बड़ी सिटीज़ के अलावा छोटी सिटीज़ के अंदर भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, छोटे टाउन्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे। इन सब के अलावा अगर आप देखेंगे भारत का हर एक सेक्टर आज जो है वो एक तरीके से रिलायबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है, वापस आ रहा है नॉर्मलिसी की तरफ। Demand with democracy, stability with sustainability and growth with a green approach, इन सब के साथ जो है भारत आगे बढ़ रहा है। इस ग्लोबल वर्चुअल इन्वेस्टर समिट के अंदर 6 ट्रिलियन डॉलर के जो जो होल्ड रखते हैं, इन्वेस्टमेंट फंड रखते हैं, उन 20 लार्ज ग्लोबल इन्वेस्टर से उन्होंने बात करी। इन्होंने क्या कि कहा कि भारत जो है पैंडेमिक के दौरान जो है ब्रेवली हमने फाइट किया, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने ली और एक तरीके से स्पिरिट ऑफ कंपैशन की तरह हमने काम किया, नेशनल यूनिटी पर काम किया और एक तरीके से स्पार्क ऑफ इनोवेशन जैसी चीज़ें हमें देखने को मिली। इन सब के अलावा पैंडेमिक के दौरान हमने रिमार्केबल रेजिलेंस दिखाया, वायरस से फाइट किया और उन सब के बावजूद हमने इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को इंश्योर किया। और रिसेंटली अगर आप देखेंगे पिछले एक मंथ में या पिछले क्वार्टर में जो डेटा भी आएगा इकोनॉमी का, वो काफ़ी रिवाइवल आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया this resilience is driven by the strength of our system, support of our people and stability of our policies. यानी ये सब केवल तभी संभव हुआ है या पॉसिबल हुआ जब हमारे सिस्टम में की स्ट्रेंथ की वजह से, लोगों की ताकत की वजह से और हमारी पॉलिसीज़ के अंदर जो स्टेबिलिटी है या स्थायित्व है उसकी वजह से ये सारी चीज़ें पॉसिबल हुई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आत्मनिर्भर भारत पैकेज लॉन्च किया था, उसका ये केवल एक विजन नहीं है, एक वेल प्लान्ड इकोनॉमिक स्ट्रेटजी है, ठीक है। इनके अलावा इन्होंने बताया कि इसके अंदर चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के बारे में बात हो, लेजिस्लेटिव चेंजेस की बात हो, चाहे वो एग्रीकल्चर, लेबर, एजुकेशन, मैन्युफैक्चर, हर एक सेक्टर के अंदर हम रिफॉर्म कर रहे हैं और उन सब में पब्लिक सेक्टर को भी रैशनलाइजेशन करने पर हम लोग काम कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर बताया कि इंडियन पॉलिसीज़ की स्टेबिलिटी का ही एक रिजल्ट है कि भारत के अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तेरह परसेंट के आसपास राइज हुआ है पिछले फाइव मंथ्स में। तो ये काफ़ी पॉजिटिव साइन है भारत के कॉन्टेक्स्ट में। इन्होंने कहा कि जो भी ग्लोबल इन्वेस्टर कम्युनिटी है वो भारत के अंदर कॉन्फिडेंट फील करती है और ये ग्लोबल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। यानी हमने बताया, उन्होंने डिफाइन किया कि भारत के अंदर क्या हमने स्टेप उठाए और क्यों आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ठीक है, तो इंडिया को रिप्रेजेंट यहाँ पर कर रहे थे। ये जो foreign direct investment, foreign institutional investment, ये ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है UPSC प्री के, खासकर इकोनॉमिक में। तो ये सवाल आएंगे और इनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर एक सिंपल टर्म में एफडीआई को मैंने कई बार समझाया, लेकिन फिर से समझा रहा हूँ। एफडीआई का मतलब है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इन तीन वर्ड्स को आप ब्रेक कर लीजिए। एफ से फॉरेन यानी फॉरेन कंट्री से कोई इन्वेस्टमेंट होगा। डायरेक्ट का मतलब होता है डायरेक्ट और विजिबल इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। Visible in the sense, for example हमने किसी स्कूल की बिल्डिंग में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या किसी ऐसी चीज़ों में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जो विजिबल है, वह शो होगा। ठीक है, और इन्वेस्टमेंट का मतलब तो निवेश होगा। अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है तो वो विजिबल इन्वेस्टमेंट नहीं माना जाएगा, वो किसी संस्था के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया। फॉर एग्जांपल किसी फॉरेन कंपनी ने भारत की जैसे रिलायंस में इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो ये कहीं ना कहीं एक इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोला जाता है। एफडीआई पर सबसे ज़्यादा फोकस क्यों किया जाता है कि एफडीआई जो है एक स्टेबल माना जाता है इन्वेस्टमेंट के कॉन्टेक्स्ट में। और फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि हम एक स्कूल के अंदर किसी ने इन्वेस्टमेंट किया तो स्कूल को तो ले नहीं जा सकता ना, वो एक विजिबल प्रोडक्ट है। ठीक है, इनके अलावा ये इसलिए इस पर कंटिन्यू फोकस किया जाता है कि स्टेबिलिटी आती है, टेक्नोलॉजी आती है और उन सब के अलावा देश के अंदर रोज़गार क्रिएट होते हैं, जॉब क्रिएट होती है। ठीक है, इसके बाद दिल्ली के अंदर रिसेंटली हमने देखा कई सारे नंबर ऑफ केसेस जो कोविड नाइन्टीन के कंटिन्यू राइज हो रहे हैं, तो कई सारे इश्यूज है। हाई कोर्ट उसमें जो है एक उन्होंने जजमेंट पास करी कि दिल्ली जो है जल्दी एक कोरोना कैपिटल की तरह आपको नजर आएगा। रीज़न क्या है, इस तरह की स्टेटमेंट क्यों हाई कोर्ट ने दिए? हाई कोर्ट ने बोला कि आप लोग जो ये सिविक बॉडीज़ है, जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, वो सैलरीज तक नहीं दे रहे हैं डॉक्टर्स की, पैरामेडिकल मेडिकल स्टाफ की, सफाई कर्मचारी, टीचर और रिटायर्ड इंजीनियर जो भी नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अंडर काम करते हैं। तो इन्होंने कहा कि इमीडिएटली जो है रिलीज़ किया जाना चाहिए। अगर आप प्रॉपरली रिलीज़ नहीं कर पाएंगे तो दिल्ली जो है वो जल्द ही एक तरीके से आपको देखने को मिलेगा क्या एक कोरोना कैपिटल की तरह, वहाँ नंबर ऑफ केसेस जो है कंटिन्यू राइज हो रहे हैं। उस चीज़ को हमें ध्यान रखना है।
इसके अलावा थर्ड न्यूज़ जस्ट बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है। चाइना ने इंडिया, यूके, बेल्जियम, फिलीपींस इन जैसी कंट्री से जो भी ट्रैवलिंग कर रहे थे उनको बैन लगा दिया गया। हालांकि ये कोई डिप्लोमेटिक रीजन नहीं है। उन्होंने कहा कि नंबर ऑफ केसेस जो है इन कंट्रीज़ के अंदर राइज हो रहे हैं, तो imported number of cases Covid nineteen की वजह से उन्होंने बैन लगा दिया। हालांकि इंटरनेशनल फ्लाइट जो है रिज्यूम नहीं थी, कुछ स्पेशल ऑपरेशन के अंडर ही फ्लाइट चल रही थी और जिसमें वंदे भारत मिशन के तहत हमारी चार फ्लाइट्स जानी थी, लेकिन वो अभी अनक्लियर हो गया क्योंकि जब तक वहाँ के अथॉरिटीज़ हमें क्लियरेंस नहीं देगी हमारी फ़्लाइट्स वहाँ पर लैंड नहीं कर सकती। तो वो इन्होंने कहा कि जो तेरह, बीस, सत्ताईस और चार दिसंबर दिसंबर को फ़्लाइट्स जानी थी वो अब क्या है क्लियरेंस की नहीं है उसमें कि वो जाएगी नहीं जाएगी। इसके अलावा वंदे भारत मिशन आप सब जानते होंगे एक तरीके से एवोकेशन मिशन है और इसमें स्पेशल उन लोगों को जो है इवैक्यूएट किया जा रहा है जो किसी न किसी वजह से नहीं आ पाए थे कोविड नाइन्टीन के दौरान। दिल्ली की एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो सीवियर कैटेगरी के अंदर है और इसमें कंटिन्यू राइज हो रहा है। एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग एजेंसी जो ये बोल रही है कि कहीं ना कहीं ये 42% जो राइज हुआ है पोल्यूशन के अंदर या एयर क्वालिटी इंडेक्स जो ख़राब हुआ है उसका सबसे बड़ा रीज़न है फार्म फायर। ये एक तरीके से वही स्टबल बर्निंग या खेतों के अंदर जो अवशेष जलाए जा रहे हैं उसके उसके वजह से ये सीवियर कैटेगरी के अंदर आएगा। और पूरे एनसीआर रीजन में, दिल्ली नहीं, आप देखेंगे फरीदाबाद, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, गुरुग्राम, नोएडा, इन सारे रीजन्स के अंदर आपको स्मोक जैसी चीज़ें फील होगी। और नंबर ऑफ़ केसेस का राइज होना क्या रिलेट करता है नहीं करता है ये कहना तो अभी थोड़ा मुश्किल है, लेकिन हाँ ये ब्रीथिंग प्रॉब्लम ज़रूर होती है जब आप स्मोक बढ़ेगा, ठीक है। तो एयर एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर एट पोल्यूटेंट को काउंट किया जाता है, जैसे P M two point five, P M ten है, ये कुछ मेजर है उसमें। इसके अलावा छः और इंडिकेटर्स है। इस इन इसके अलावा इसमें कैटेगराइजेशन किया जाता है एयर क्वालिटी कैसी है, ठीक है। इनके अलावा जो अर्थ मिनिस्ट्रीज है उसके अंडर एक सफ़र करके एक एप्लीकेशंस है, एक तरीके से मॉनिटरिंग मेथड है जिसमें एनालिसिस किया जाता है कि एयर क्वालिटी कैसी है। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर आप कमेंट करना चाहें तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में कौन-कौन से पोल्यूटेंट इंक्लूड किए जाते हैं, मैंने कई बार सवाल पूछा है। इनके अंदर मैं पहले बता दूं पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा छः और आएंगे, वो आपको नीचे कमेंट करना है, ठीक है। इसके अलावा पेज नंबर टेन पे छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट का जो रिसेंटली ऑर्डर आया था एन पी एज को लेकर, नॉन परफॉर्मिंग एसेट को लेकर, उन्होंने कहा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कि ये प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या था उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि अगर थर्टी फर्स्ट अगस्त दो हज़ार तक किसी अमाउंट को आपने नॉन परफॉर्मिंग एसेट यानी ऐसी अमाउंट जिसकी आने की वापसी आने की संभावनाएं कम है तो वो डिक्लेयर मत करिए। तो यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा कि अगर आप ऐसा कहेंगे या इस तरह की चीज़ें होंगी तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक उनके लिए हो सकता है। तो उन्होंने एक पिटीशन फाइल की है कि भाई आप इसमें फिर से एनालिसिस करिए कि आपने जो बोला है कि उसको कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे। तो एक तरीके से डिस्कशन यहाँ पर होगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर S C S T act को लेकर कुछ जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, तो उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। तो scheduled caste and scheduled tribe prevention of atrocities act, ठीक है, यानी एक तरीके से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधि के बारे में, ये अधिनियम के बारे में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट क्या है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो इन्होंने समझा है, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऑल इंसल्ट और इंटिमिडेशंस और to person belonging to Dalit और tribal communities will not be an offence under. तो यहाँ पर सिंपल सी बात यह है कि S C S T caste S T S C S T act के अंदर हर एक वर्ड जो है वो इंडि, इंडिकेट नहीं करता। यहाँ पर आपको क्लियरली बताया गया है कि डेफिनेशन क्या होगी कि सच इंसल्ट और intimidation is on account of the victim belonging to scheduled caste और शेड्यूल्ड ट्राइब, यानी अगर पर्टिकुलर किसी को किसी की कास्ट की वजह से ह्यूमिलेट किया जाता है, तो यहाँ पर बताया गया अगर आपको आपकी कम्युनिटी की वजह से ह्यूमिलेट किया जाता है और आप S C S T community से बिलोंग करते हैं तो आप उसके खिलाफ फाइल कीजिए S C S T act के तहत केस। लेकिन यहाँ पर यह भी बताया गया कि अगर इस तरह का मतलब कास्ट को लेकर ह्यूमिड आपको ह्यूमिलेट नहीं किया जाता तो ये पूरा का पूरा केस जाएगा जो जनरल क्रिमिनल लॉज होते हैं उसके अंडर, ठीक है। तो S C S T act कौन कौन से क्राइटेरियाज में आएगा उनको थोड़ा डिफाइन करने की कोशिश की गई है सुप्रीम कोर्ट द्वारा कि अगर आपको पर्टिकुलर आपकी कास्ट की वजह से ह्यूमिलेट किया जा रहा है या आपके कास्ट को टारगेट करके ह्यूमिलेट किया जा रहा है और आप S C S T community से बिलोंग करते हैं तब आप S C S T act के अंदर आएंगे। लेकिन फॉर एग्जांपल वॉयलेंस का केस है तो वो केस जो होगा वो ऑर्डिनरी क्रिमिनल लॉज के अंडर आएगा। तो एक डेफिनेशन दी गई यहाँ पर, क्लैरिफिकेशन दी गई और मुझे लगता है बहुत अच्छा डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट का। इसके अलावा वर्ल्ड सेक्शन में आप देखेंगे पूरा का पूरा वर्ल्ड सेक्शन जो है अगेन इलेक्शन इलेक्शन से कंटिन्यू है और छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम पढ़ेंगे। सबसे पहले इथोपियाज में एक जगह है टिग्रे करके, वहाँ पर इमरजेंसी इम्पोज की गई है तो उसके बारे में पढ़ेंगे। और यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद है जिन्हों जिन्हें पिछले साल नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया था, ठीक है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे थोड़ा सा मैप में। और आप लोगों को नीचे कमेंट करना कि 2020 में जो नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया है वो किसको दिया गया है। तो इथोपिया की अगर आप मैप देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ईस्टर्न यूरोप कह सकते हैं, और ये जो है वो ओशियन से टच नहीं कर रहा, लेकिन Djibouti, Eritrea, Somalia, Kenya, South Sudan और यहाँ से सूडान, इन कंट्रीज़ को टच करता है।
इसके अलावा एक और कंट्री जो है न्यूज़ में कोसोवा करके, वहाँ के प्रेसिडेंट ने जो है वो रिज़ाइन कर दिया है कि वो क्राइम कोर्ट्स में फेस करेंगे और इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा था सर्बिया से इंडिपेंडेंस में 1990 के अंदर, तो इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। कोसोवा को अगर आप मैप में देखेंगे तो बिल्कुल अल्बानिया और नॉर्थ मैकेडोनिया के पास है। उसके अलावा मोंटेनिग्रो, सर्बिया, ये कंट्रीज इसके जो सराउंडिंग कंट्रीज़ है, ठीक है। तो कोसोवा एक कंट्रीज है, यूरोपियन कंट्री। तो जब जब कोई कंट्री न्यूज़ में आएगी तो हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम चलेंगे एडिटोरियल वाले सेक्शन के अंदर। एडिटोरियल वाले सेक्शन में कई सारी चीज़ें हम बताई गई है। सबसे पहले बात की गई अरेस्टिंग अर्नब। रिसेंटली हमने देखा कि मुंबई पुलिस ने editor in chief of Republic Media Network के जो अर्नब गोस्वामी उनको जो है अरेस्ट कर लिया। अब इन्होंने थोड़ा सा एनालिसिस किया गया, क्या वो अरेस्ट सही है, क्या वो अरेस्ट सही नहीं है। तो यहाँ पर बताया गया कि पुलिस जो अवॉइड कर सकती थी अरेस्ट, और ऐसे अरेस्ट को जहाँ पर लगता है कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड इस तरह की चीज़ें हैं। अब इनको अरेस्ट क्यों किया गया, क्या केस है पूरा, उसको थोड़ा सा ब्रीफ में देखेंगे। 2018-19 का एक केस है, एक अनवे नायक करके, उनको कहीं ना कहीं अपेट अबेटेड टू द सुसाइड का मतलब है कहीं ना कहीं सुसाइड को प्रमोट करने के मामले में इनके खिलाफ केस दर्ज किया गया। 2019 में बंद कर दिया गया था, लेकिन फिर से जो है ये ओपन कर दिया गया केस और इनको अरेस्ट किया गया। यहाँ पर जो भी एलिगेशंस हो, यहाँ पर सवाल ये है कि क्या उनको अरेस्ट किया जाना चाहिए था, नहीं किया जाना चाहिए था, और क्या लॉ प्रोसेस फॉलो किया जाना चाहिए था। तो यहाँ पर जो इन्होंने बताया है कि पुलिस जो है वो अवॉइड कर सकती थी अरेस्ट को जब तक जब तक कोई सफिशिएंट एविडेंस नहीं मिल जाता, ठीक है, चाहे वो रिटर्न हो चाहे वर्बल हो, कुछ भी हो, ट्रांजैक्शन और एग्रीमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिल जाती। इनके अलावा चार्जशीट फाइल नहीं हो जाती, इनके इनके मामले में चीज़ें होनी चाहिए। इनके अलावा सेक्शन 306 ऑफ आईपीसी है, उसके अंदर जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको फॉलो किया जाना चाहिए था। हालांकि बहुत सारे यूनियन मिनिस्टर ने अर्नब गोस्वामी को जो है वो अरेस्ट को कहा कि ये कहीं ना कहीं मीडिया पर अटैक है। हालांकि कितना सही है कितना गलत उस चीज़ को हम छोड़ देते हैं, हम सिर्फ कुछ कुछ चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर चाहे उनका पर्सनली मुंबई पुलिस के साथ, मुंबई महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ क्या इशू है उस चीज़ को भी हम छोड़ देते हैं, अवॉइड कर देते हैं, क्योंकि वो चलता रहता है उनका अपना। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि ये जो स्टेप उठाए गए हैं इस स्टेप से बचा जा सकता था, और एक तरीके से जो भी केसेज है आप उसको चार्जशीट फाइल करते हैं, प्रॉपर प्रोसेस फॉलो किया जा सकता था। इनके अलावा उनका मुंबई पुलिस के साथ जो कंटिन्यू चल रहा है, रिसेंटली टीआरपी एलिगेशन लगा था कि कहीं ना कहीं टीआरपी को फिक्स करने के आरोप उन पर लगे थे, एलिगेशन लगे थे, और इन सब के बावजूद ऐसे केसेज में थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए जहाँ पर ये लगता है कि कहीं ना कहीं ट्रायल्स में पॉलिटिकली मोटिवेशन जैसी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी, तो वहाँ पर इस तरह की चीज़ें होंगी। और इस तरह का अरेस्ट जो है वो कहीं ना कहीं अगर मीडिया को भी कहीं ना कहीं एक तरीके से मीडिया पर अटैक भी कंसिडर किया जा सकता है, लेकिन अगर किसी के खिलाफ लीगली कोई केस है तो उसमें एक ड्यू प्रोसेस फॉलो किया जा सकता था, इमीडिएट अरेस्ट से बचा जा सकता था, चार्जशीट फाइल करते और प्रॉपर रूल एंड रेगुलेशन के थ्रू कंटिन्यू किया जा सकता था। हालांकि हाई कोर्ट ने उनको इमीडिएट बेल देने से मना कर दिया है, लेकिन let's see क्या होता है क्या नहीं। तो जस्ट एक बेसिक इन्फॉर्मेशन की तरह है, शायद ये किसी भी एग्जाम में ना आए, हो सकता है इनडायरेक्टली पूछ ले मेंस में कि मीडिया ट्रायल्स या मीडिया को लेकर केसेस, टीआरपी को लेकर क्वेश्चन हो सकते हैं, तो मे बी पॉसिबिलिटी है। सेकेंड आर्टिकल है बेसिकली ऑस्ट्रिया के अंदर जो अटैक हुआ उसके बारे में। ऑस्ट्रिया में जो रिसेंटली अटैक हुआ था टेरर अटैक, उसके बारे में बताया गया कि हम लोगों को इस बात को तो ध्यान रखना है कि टेरर को या टेररिज्म को या आतंकवाद को ख़त्म करना है, लेकिन इन सब के साथ हमें प्लूरलिज्म और सेकुलरिज्म की जो वैल्यूज़ है उनको भी कंटिन्यू करना है। रिसेंटली वीना के अंदर आप देख, आपने देखा होगा कि अटैक हुआ, वहाँ पर एक तरीके से यूरोपियन कंट्रीज़ में एक थ्रीट जैसी चीज़ें देखने को मिली कि टेररिस्ट अटैक वहाँ पर किए जा सकते हैं। पेरिस में हुआ, उसके बाद जो है यहाँ पर वीना के अंदर हुआ। वीना में जिसने अटैक किया, सस्पेक्टेड जो था, वो कहीं ना कहीं एक सिटीजन था, ड्यूल सिटीजन था ऑस्ट्रिया एंड नॉर्थ मैकेडोनिया का, ठीक है। और ये अल्बानिया ओरिजिन्स के अंदर भी इसमें ये था, ठीक है। अल्बानिया और नॉर्थ मैकेडोनिया दो कंट्रीज़ का ये ड्यूल सिटीजनशिप की तरह आपको देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं इससे पहले इसको सज़ा भी हुई थी कि सीरिया के अंदर ये गया था, वहाँ पर ये इस्लामिक स्टेट को इसने ज्वाइन करने की कोशिश की थी या ज्वाइन किया था, ठीक है। इसके बाद इनको रिलीज़ कर दिया गया था ड्यू टू his age. और इसके बाद जो रिसेंटली जो अटैक हुए फ्रांस में, ऑस्ट्रिया के अंदर और यूके ने जो स्टेप उठाए, वो बेसिकली एक कंसर्न है उनका कि रेडिकलिज्म या एक तरीके से टेररिज्म जैसी चीज़ों को काउंटर करने के लिए इमीडिएट एक्शंस लिए जाने चाहिए। ऑस्ट्रिया में जो कंजर्वेटिव चांसलर हैं सेबेस्टियन कर्ज करके, ठीक है, कुर्ज करके जो भी इनका नाम है, वो उनको माना जाता है कि वो एंटी माइग्रेंट पॉलिटिक्स को फॉलो करते हैं। और उनका जो मैसेज था वो क्लियर था कि टेररिज्म के ख़िलाफ़ हमारी फ़ाइट है, हमारी फ़ाइट जो है क्रिश्चियन और मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ नहीं है, ऑस्ट्रियन और इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि फ़ाइट है सिविलाइजेशन एंड बारबरिटी के ख़िलाफ़, यानी हमारी संस्कृति जो है, सभ्यता जो है, उसको अगर आप डैमेज करने की कोशिश करेंगे तो फ़ाइट उसके ख़िलाफ़ होगी, ठीक है। वहाँ पर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ या एक तरीके से अलायंस जो भी है उन चीज़ों को भी हम छोड़ देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक इलेक्शंस वहाँ पर 2022 में होंगे तो उसका भी एक इम्पैक्ट हो सकता है। और इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि जब आप फाइट कर रहे हैं किसके ख़िलाफ़, टेररिज्म के ख़िलाफ़, एक्सट्रीमिज़म के ख़िलाफ़ और इस तरह की एक्टिविटीज़ जो भी हो रही है, उन चीज़ों में इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि जो बेसिक लोग हैं, या जो हमारी बेसिक वैल्यूज़ है उनको नहीं भूलना चाहिए, चाहे प्लुरलिज्म है, सेकुलरिज्म है, डेमोक्रेसी है, इक्वलिटी है, स्टेप अप करना चाहिए। और ऐसे लोग जो टेररिज्म फैलाते हैं, लोगों की बेवजह हत्याएं करते हैं, उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाना चाहिए, जो भी आपके रूल्स एंड रेगुलेशन कंट्रीज़ के हैं, ठीक है। लेकिन इसकी वजह, इसकी वजह से जो, अ, माइग्रेंट, अ, जो माइग्रेंट है या एक तरीके से ऐसे लोग जिनको सही में प्रश्रय या एक तरीके से जगह की ज़रूरत है, उन लोगों को बिल्कुल बंद मत करिए, नहीं तो एक माइग्रेशन क्राइसिस भी आप लोग फेस कर सकते हैं। ये कुछ कंसर्न्स हैं ऑस्ट्रिया के मामले में। अगर आप देखेंगे इसमें दो तीन कंट्री न्यूज़ में रही, जिसमें, अ, अल्बानिया के बारे में डिस्कस किया गया, अल्बानिया के बारे में डिस्कस किया गया और इसके अलावा यहाँ पर जो नॉर्थ मैकेडोनिया करके कंट्री है, यह इसको भी डिस्कस किया गया। तो ये कुछ जगह है जो कंटिन्यू न्यूज़ में है। कोसोवा हमने पढ़ा था, मोंटेनिग्रो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर ग्रीस, ये कंटिन्यू कंट्रियाँ न्यूज़ में है, कंट्रीज जो है न्यूज़ में है अलग अलग वजह से लेकर, तो इस पर सवाल हो सकता है। सवाल हो सकता है ज्योग्राफिकल में, जैसे एड्रियाटिक सी पे हो सकता है, यूनियन सी हो सकता है या आइजियन सी पे हो सकता है, क्योंकि ग्रीस हो, टर्की हो, ये पूरा का पूरा एरिया जो है कंटिन्यू न्यूज़ में बना हुआ है। तो इस पर खासकर जो मेडिटेरेनियन सी है, जितने भी वेस्टर्न यूरोप से जितने भी सीज यहाँ पर ये जो बाउंड्रीज लग रही है ब्लैक सी से लेकर कैस्पियन सी तक, ये सारे के सारे हमारी ज्योग्राफिकल एक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ताकि हम लोग जो है वो अच्छे से, अ, मैप के थ्रू स्कोर कर सके, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है कि मैक्सिमम प्रैक्टिस हमें करनी है मैपिंग की। लास्ट एडिटोरियल हम कवर करेंगे। अ, यहाँ पर बताया गया do recent indicators hint at a real economic revival. क्या जो रिसेंटली जो इंडिकेटर्स हैं ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक रिवाइवल के बारे में हिंट करते हैं रियल में, तो उसके बारे में बताया गया कि government must come up with a effective fiscal package to help stressed sector. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक, थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो सबसे पहले बताया गया कि गवर्नमेंट को काम करना चाहिए एक फि-, ऐसे फिस-, फिस्कल पैकेज के साथ जो इन स्ट्रेस सेक्टर के अंदर जो है काम कर सके। तो दो पर्सनालिटीज़ हैं, इन ये आपस में डिस्कस कर रहे हैं, एक तरीके से डिबेट कर रहे हैं, पॉलिटिक, अ, पॉलिटिकली नहीं कहूँगा, एक अच्छा डिबेट बोल सकते हैं। After India's economic collapsed in the first quarter of 2021, यानी भारत की अर्थव्यवस्था जो है 2020-21 में जब नेशन वाइड लॉकडाउन किया गया था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से, उसके बाद उसमें एक तरीके से कोलैप्स देखने को मिला, उसमें कमी देखने को मिली। इसके बाद सितंबर और अक्टूबर के जो इंडिकेटर्स हैं वो शो करते हैं कि हमारी इकोनॉमी में थोड़ा-थोड़ा ही सही लेकिन रिवाइवल हो रहा है, चाहे पावर कंजप्शन की बात हो, जीएसटी कलेक्शन की बात हो, और ये सजेस्ट कर रहे हैं कि थिंग्स आर इम्प्रूविंग, यानी चीज़ें जो है इम्प्रूव हो रही हैं। इनके अलावा सस्टेनेबल रिकवरी जो है वो कहीं ना कहीं इम्प्रूव हो रही है। इन सब के अलावा कंबाइंड डिमांड जो है उसमें भी इम्प्रूवमेंट हो सकता है।
लेकिन क्या फेस्टिवल सीजन्स के अंदर जो स्पेंडिंग है, जो खर्च इंक्रीज होगा, वो क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है और क्या वास्तव में हमारी ग्राउंड सिचुएशन चेंज हो गई है जब से मार्च में लॉकडाउन इम्पोज किया गया था, तो उसको इन्होंने प्रॉपरली एनालिसिस किया अलग-अलग क्वेश्चंस के बारे में। तो सबसे पहले इन्होंने एक पर्सनालिटी नाम छोड़ दीजिए आप यहाँ पे, यहाँ पर बताया गया कि चीज़ें जो ऑब्वियसली इम्प्रूवमेंट हुई है। लॉकडाउन जब हमने इम्पोज किया था 22 मार्च के बाद, वहाँ पर हमने देखा कि दुनिया का सबसे स्ट्रिक्ट लॉकडाउन हमने कहा किया। इसके अलावा हमने न केवल लोगों की मूवमेंट को रोका बल्कि हमने लॉजिस्टिक्स की मूवमेंट को भी रोक दिया। ठीक है, इनके अंदर एक तरीके से यूनिक तरीके का चीज़ें थी, इसमें हमने सभी स्टॉपिंग लॉजिस्टिक को जो है स्टॉप कर दिया, as well as movement goods की जो मूवमेंट उनको भी हमने रोका। इसके अलावा हमने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है कंटिन्यू जो मोस्टली बंद होगी और इनमें केवल एक चीज़ें जो सप्लाई होती रही वो है इसेंशियल सप्लाई, जैसे मेडिसिन है, फूड है, ये चीज़ों को छोड़ के पूरी चीज़ें जो कहीं, कहीं ना कहीं हमने बंद कर दी। और अप्रैल में ह्यूज डिसरप्शन देखने को मिला, एक तरीके से डिस्टर्ब हुई पूरी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और तरीके से और वर्चुअल स्टॉपेज जो है वो कहीं ना कहीं बंद हुआ। मई तक ये चलता रहा। मई के बाद हमने देखा धीरे धीरे चीज़ों को अनलॉक किया गया, लॉकडाउन को थोड़ा सा रिलैक्स किया गया और धीरे धीरे स्मूथनेस हमने देखने को मिली। जून में हमने देखा कि बहुत सारी कंपनी ने अपना काम जो है स्टार्ट किया। इसके बाद जो डेटा आया जीडीपी का, मार्च, मार्च तो नहीं, अप्रैल मई जून, तीन महीने का जो मेजर डेटा था, उसमें ये इंडिकेशन किया कि हमारे जीडीपी में 24% का कॉन्ट्रैक्शन या कमी देखने को मिली। वो नेचुरल था क्योंकि इकोनॉमी तो चल ही नहीं रही, इकोनॉमी नहीं चलेगी तो कॉन्ट्रैक्शन होगा, कमी होगी। लेकिन अब क्या है, एक डिफरेंट पिक्चर हमें देखने को मिलती है। आप चाहे आप किसी भी सेक्टर की बात करें, फार्मास्यूटिकल्स हो, केमिकल्स हो, फूड एंड बेवरेजेस हो, tractor, two wheelers, consume consumer durables हो, और ये कहीं ना कहीं एक अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई दिखाई देती है as compare to quarter first और as compare to previous year. ठीक है, तो इन्होंने इनमें इंप्रूवमेंट है, लेकिन बहुत सारे ऐसे सेक्टर जो अभी भी बैक कर रहे हैं, एक तरीके से लैग कर रहे हैं, उसमें कमी देखने को मिलती है, जैसे ट्रैवल एंड टूरिज्म है। ठीक है, ये अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं और इनकी जो यूटिलाइजेशन कैपेसिटी है वो बहुत कम है, 10 से 30% तक ये अभी इंप्रूव हुए हैं, तो इनमें रिकवरी बहुत ज़्यादा की जानी बाकी है। सेकंड, इन्होंने बताया कि कंस्ट्रक्शन एंड रियल एस्टेट, ये सेक्टर भी जो है वो काफ़ी कमी देखने को मिलती है इस सेक्टर के अंदर, और क्योंकि अभी दिवाली फेस्टिवल सीजन आने वाला है तो उम्मीद है कि यहाँ पर इम्प्रूवमेंट होगा। इन सब के अलावा रिटेल सेक्टर जो है उसके अंदर थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट तो हुआ है, लेकिन ये जो इम्प्रूवमेंट रिटेल सेक्टर के अंदर है वो हाई स्ट्रीट स्टोर्स के अंदर है, शॉपिंग मॉल्स के अंदर अभी भी इम्प्रूवमेंट नहीं है। लोग अभी भी जो है वो उनके अंदर डर है कि वो शॉपिंग मॉल्स के अंदर जाने से बच रहे हैं। तो तीन ऐसे सेक्टर जो कि एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव सेक्टर यानी बड़ी संख्या में लोगों को रोज़गार देते हैं, जिसमें ट्रैवल एंड टूरिज्म है, कंस्ट्रक्शन है, रियल एस्टेट और रिटेल है। तो इन तीन सेक्टर में अभी भी कमी है, इनमें अभी भी बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो है अगर रोज़गार प्रोवाइड करते हैं तो इसका मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की या बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। इनके अलावा रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई, कंप्लीट कंट्रोल हमें अभी भी वायरस पर नहीं हुआ है और सर्टेनली एक तरीके से कॉन्फिडेंस वो डेवलप करना अभी भी कंसर्न है। रिसेंटली अगर आप देखेंगे दिल्ली के अंदर छः से सात हज़ार केस पर डे बढ़ रहे हैं, तो क्या क्वेश्चन ये होगा, क्या हम फिर से लॉकडाउन में जाएंगे या गवर्नमेंट लॉकडाउन इम्पोज करेगी या पर्टिकुलर एरिया के अंदर इम्पोजमेंट करेगी, तो उसमें ट्रांसपेरेंसी एंड क्लैरिटी अभी भी नहीं है। ठीक है, नंबर ऑफ केसेस जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं, अलग-अलग कंट्रीज़ ने अलग-अलग तरीके से इस चीज़ को ऑब्जर्व किया है। फॉर एग्जांपल जर्मनी का अपना एक तरीका है, ट्रांसपेरेंटली उन्होंने इस पर काम किया कि क्या लॉकडाउन इम्पोज किया जाना चाहिए, नहीं किया जाना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि लॉकडाउन इम्पोज जो है पर्टिकुलर एरियाज़ पर किया जा सकता है अगर केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के रिस्पॉन्स को कैसे देखते हैं उसके बारे में बताया गया कि इकोनॉमी में कहीं ना कहीं एक स्लो डाउन देखने को मिलेगा जब से लॉकडाउन अनाउंस हुआ है। ठीक है, और इसके अलावा लो इन्वेस्टमेंट की एक प्रॉब्लम है, bank जो है पैसा देने को तैयार नहीं है क्योंकि बैंकिंग क्राइसिस का उन्हें डर लगता है। इनके अलावा कई इंडस्ट्री जैसे हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री है, इसके अंदर ट्रैवल एंड टूरिज्म जो है ये कहीं ना कहीं इसमें अभी इसको प्ले एक तरीके से इम्प्रूवमेंट होना बाकी है। इसके अलावा जो रियल एस्टेट है, कंस्ट्रक्शन है, वहाँ पर लेबर लेबरर्स नहीं है और मजदूर नहीं है, उसकी वजह से वहाँ श्रमिक जिसको बोल सकते हैं वो उसकी वजह से प्रॉब्लम है कि ये सेक्टर प्रॉपरली इंप्रूव नहीं हुआ है। गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था अपनी तरफ से कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज के अंदर एक तरीके से हम लोग इम्प्रूवमेंट करेंगे, लेकिन इसकी वजह से एक तरीके से लिक्विडिटी तो बढ़ी, मार्केट के अंदर तरलता जिसको हिंदी में बोल सकते हैं वो तो बढ़ी, लेकिन ओवरऑल इसमें इम्प्रूवमेंट होना बाकी है। तो इन्वेस्टमेंट के मामले में अभी भी स्लो चीज़ें हैं और बहुत सारी इम्प्लीकेशंस करनी है। इसके अलावा जो आ, हमने जीडीपी में अब लग, लगभग 1.5% जो है वो वो ही खर्च किया है। इसके अलावा स्टिमुलेट पैकेज जो हमें इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट करने पड़ेंगे। रिसेंटली हमने जो अनाउंसमेंट किए थे वो अनाउंसमेंट वाइट कॉलर, जो वाइट कॉलर जॉब्स है जैसे गवर्नमेंट जॉब हो सकती है, इनके लिए हमने लीव ट्रैवल कंसेशन दिया और कहीं ना कहीं इसमें एक इम्प्रूवमेंट हुआ। लेकिन ये क्या, ये फॉर्मल सेक्टर है, इनफॉर्मल सेक्टर के लिए हम क्या कर रहे हैं, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है ना। इसके अलावा जीएसटी नंबर ये शो कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इकोनॉमिक रिवाइवल है, लेकिन क्या ग्राउंड पे एक, आ, सही में जीएसटी कलेक्शन जो है रिव्यू हो रहा है, या एक तरीके से इसमें इंप्रूवमेंट हो रहा है, ये कंसर्न्स भी है।
दिवाली आ रही है तो फेस्टिवल में डिमांड बढ़ने की पॉसिबिलिटीज़ है। जो डेटा नवंबर के बाद आएगा, यानी नवंबर का जो डेटा होगा उसमें इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है। इनके अलावा जीएसटी स्लैब्स के बारे में इन्होंने कहा कि जीएसटी जो टैक्स है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, उसके अंदर कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो है जैसे सीमेंट और स्टील और पेंट, ये जो है इनको 28% की स्लैब्स में रखा गया है। तो ये 28% के स्लैब्स को हटाया जा सकता था क्योंकि ये सीन गुड्स नहीं है। सीन गुड्स का मतलब क्या होता है कि ऐसी आइटम्स जो कहीं ना कहीं डैमेज करती है इकोनॉमी को, एनवायरनमेंट को या लोगों की हेल्थ को लेकर, जैसे टोबैको प्रोडक्ट हो सकते हैं, सिगरेट्स हो सकती है, इस तरह की चीज़ सिन गुड्स के अंदर काउंट कर सकते हैं। इनके अलावा अल्कोहल, सॉफ्ट ड्रिंक, ये सारी की सारी उसके अंदर आ जाएगी क्योंकि जो भी हेल्थ को डैमेज कर रही है वो चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती है। लेकिन सीमेंट, स्टील और पेंट इसको हटाया जा सकता था। इसके अलावा व्हीकल के बारे में बताया गया कि <clears throat> व्हीकल्स के ऊपर 28% की जीएसटी लगाई गई, जो कि हाई टैक्स रेट। अगर जीएसटी में थोड़ी कमी कर दें, इसमें 18% के स्लैब्स में भी अगर हम लेकर आते हैं तो कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट होगा, व्हीकल सेल्स बढ़ेगी, टैक्स कलेक्शन बढ़ेगा और कंस्ट्रक्शन मटेरियल अगर सस्ता होगा तो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ भी बढ़ेगी। और ये वो सेक्टर हैं जो बड़ी संख्या में लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करते हैं या एक तरीके से जॉब क्रिएट करते हैं। इनके अलावा यहाँ पर जीडीपी में जो कॉन्ट्रैक्शन है मे बी ये इंप्रूवमेंट हो जाए और आ, कई सारे इंडिकेटर्स हैं जैसे जैसे आईएमएफ के भी है, Reserve Bank of India, World Bank के, उनमें भी कहा गया कि इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन हमें काम करना पड़ेगा। कई चीज़ों में कई सारे इंडिकेटर आ रहे हैं, जैसे मनरेगा के बारे में एक इंडिकेटर आया कि मनरेगा ने बड़ी संख्या में लोगों को रोज़गार तो प्रोवाइड किया है, लेकिन रूरल एरिया के अंदर अभी भी मनरेगा की बावजूद भी जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ रहा है। वो उसका शायद रीज़न ये हो सकता है कि बड़ी संख्या में लोगों ने माइग्रेंट वर्कर जो है अपने घर पे गए और प्रॉपरली उनको काम नहीं मिला। एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर में इतनी डिमांड नहीं है, यानी वो बस काम कर रहे हैं एज़ यूजुअल डिमांड्स के मुकाबले नहीं, या इतनी डिमांड नहीं है क्योंकि ज़मीन जो है अगर आप देखेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो मार्जिनल और स्मॉल फार्मर है, छोटे और सीमांत किसान बहुत ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू बड़े किसान। तो वहाँ पर ज़मीन नहीं होगी तो आ, कितनी खेती करेंगे, कितने लोग उसमें काम करेंगे, प्रोडक्टिविटी क्या होगी ओवरऑल, या उनका पर पर पर्सन कितनी हिस्सेदारी होगी, ये क्वेश्चन होगा। इसके अलावा यहाँ पर जो फॉर्मल सेक्टर है वो उस वो तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा, हमें इनफॉर्मल सेक्टर पर भी काम करना पड़ेगा। इसमें Reserve Bank of India, government, public private institute सारे मिलकर अगर काम करें तो कहीं ना कहीं एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिल सकता है। ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर हम काम कर सकते हैं और ग्राउंड पे जो है काम किया जा सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी आज के द हिंदू newspaper की। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।